नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel education for India में। आज हम आप लोगों को सुप्रसिद्ध लेखक मोहन राकेश जी का प्रसिद्ध नाटक आधे अधूरे की समीक्षा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आधे अधूरे नाटक की समीक्षा। मोहन राकेश का नाटक आधे अधूरे एक मध्यवर्गीय परिवार का आंतरिक कलह और उलझते रिश्तों के साथ साथ समाज में स्त्री पुरुष के बीच बदलते परिवेश तथा एक दूसरे से दोनों की अपेक्षाओं को चित्रित करता है। महेंद्र नाथ बहुत समय से व्यापार में असफल होकर घर पर बेकार बैठा है और उसकी पत्नी सावित्री नौकरी करके घर चलाती है। कई तरह की परिस्थितियों और अपने अपने स्वभाव के कारण दोनों एक दूसरे से नफरत करते हैं, मगर फिर भी सामाजिक, पारिवारिक और रूढ़िगत ढांचों में कसे रहने के कारण साथ रहने को मजबूर है। महेंद्र नाथ और सावित्री का एक दूसरे से घृणा करते हुए भी साथ रहना भारतीय समाज में व्याप्त रूढ़िगत व्यवस्थाओं को जाहिर करता है, जिसके चलते स्त्री तो क्या पुरुष प्रधान समाज का एक पुरुष भी शादी जैसे बंधन को तोड़ पाने में खुद को असमर्थ पाता है। सावित्री को महेंद्र नाथ हमेशा से दब्बू, व्यक्तित्वहीन और उस पर निर्भर रहने वाला बेकार आदमी नजर आता है, जिसका उसकी नज़रों में कोई सम्मान नहीं है। वह अपने लिए या जीवन बिताने के लिए एक ऐसे आदमी की अपेक्षा अपने जीवन साथी के रूप में नहीं करती, इसीलिए उससे कटती जाती है और लगातार किसी ऐसे पूर्ण आदमी की तलाश करती रहती है जो उसकी सारी कसौटियों पर खरा उतर कर उतर सके, किंतु ऐसा आदमी उसे कहीं नहीं मिलता। कभी कभी ऐसे आदमी की कुछ विशेषताओं को किसी व्यक्ति में पाकर वह दूसरों की तरफ आकर्षित होती है, किंतु समय बीतने पर कुछ न कुछ कमी पाकर सदैव निराश होती है। सावित्री का इस प्रकार अपने पति से मिली निराशा के फलस्वरूप बाहर एक पूर्ण आदमी की लगातार तलाश करना स्त्रियों की अपने जीवन को लेकर एक नई आत्मकेंद्रित मनोवृत्ति का भी प्रतीक है। दूसरी ओर महेंद्र नाथ को लगता है कि दूसरी ओर महेंद्र नाथ को लगता है कि सावित्री सदैव उस पर हावी होने की तथा उसे अपमानित करने की कोशिश करती है। वह हमेशा उसे नियंत्रित करना चाहती है। वह बार बार उससे दूर जाने की कोशिश करता है, परंतु उस पर इस प्रकार निर्भर है कि उसे हर बार लौट आना पड़ता है। दोस्तों का चहेता और हंसमुख महेंद्र नाथ सावित्री से शादी करने के बाद व्यापार में लगातार असफल होकर मारने पीटने वाला, पत्नी के परिचितों प्रेमियों के घर आने पर घर से चले जाने वाला एक हारा हुआ व्यक्ति बन गया है। सबसे अपमानित होकर वह अपने बचपन के मित्र जुनेजा के यहाँ जाता है, कभी घर नहीं लौटेगा, किंतु अंत में ब्लड प्रेशर की बुरी हालत में ही वापस लौट आता है। वह न सावित्री के साथ रह सकता है न ही अलग।
कह सकते हैं कि दोनों को किसी दूसरे साथी की तलाश है। दोनों अपने में अब भी आधे से हैं, अधूरे हैं और उनका वर्तमान साथी इस अधूरेपन को कम नहीं करता, बल्कि इस एहसास को और अधिक बढ़ा देता है। यह स्थिति अपने आप में स्त्री पुरुष संबंधों का एक त्रासद रूप है। नाटककार की दृष्टि से देखने से ऐसा प्रतीत होता है कि किसी भी परिस्थिति में स्त्री पुरुष संबंधों में कभी कोई सामंजस्य या स्थायी तालमेल हो ही नहीं सकता। स्त्री पुरुष संबंध एक ऐसा अंतर्विरोध लेकर आगे बढ़ने आगे बढ़ते हैं जहाँ साथ रहना भी मुश्किल है और अलग होना भी। दोनों को इसी प्रकार के आधा अधूरा सा जीवन जीते रहने के लिए विवश होना पड़ता है। यह स्थिति आधुनिक मध्यवर्गीय समाज में स्त्री पुरुष के बीच के संबंधों में आए बदलाव को यथास्वरूप चित्रित करती है, जहाँ महत्वाकांक्षाओं, आत्मकेंद्रित स्वभाव तथा आत्मनिर्भर न होने की स्थिति में वह रिश्ता जो जीवन का आधार होना चाहिए, एक बोझ बनकर रह जाता है और स्त्री पुरुष आजीवन उस बोझ को ढोने के लिए खुद को विवश पाते हैं। महेंद्र नाथ और सावित्री के बीच के इस भावनात्मक अलगाव का मुख्य कारण उनकी आर्थिक स्थिति भी समझी जा सकती है, परंतु नाटककार मोहन राकेश ने अन्य पात्रों के ज़रिए यह भी दर्शाया है कि पति पत्नी के अलगाव और परिवार के टूटने का एकमात्र कारण हमेशा आर्थिक संकट ही नहीं होता। सावित्री की बेटी बिन्नी और उसके पति मनोज का वैवाहिक जीवन आर्थिक दृष्टि से अच्छा है, फिर भी उनके बीच तनाव है और उनके बीच के रिश्ते में आई घुटन उपयुक्त कथन को प्रमाणित करते हैं। नाटक में महेंद्र नाथ के अलावा जुनेजा, शिवजीत, जगमोहन, मनोज और सिंघानिया का भी उल्लेख हुआ है। इन पात्रों की सामाजिक और आर्थिक स्थिति महेंद्र नाथ से काफ़ी अलग थी और यही एक कारण माना जाता है कि सावित्री इन पात्रों में से कुछ के प्रति आकर्षित रही, परंतु फिर भी एक ऐसा स्थायी संबंध बनाने में असक्षम रही जो उसकी अपूर्णता को खत्म कर पाता। इसी से पता चलता है कि मध्यवर्गीय समाज का मनुष्य आजकल रिश्ते बनाने बनाते वक्त तत्कालीन सुविधा खोजता है और जब वह सुविधा समाप्त हो जाती है तो इस रिश्ते के बने रहने का कोई कारण नहीं रहता। बड़ी तेज़ी से आते इस बदलाव में स्त्री पुरुष संबंध में अपने रूप और आकार बदल देते हैं। यही कारण है कि आधे अधूरे नाटक स्त्री पुरुष के संबंधों में व्याप्त असफलताओं, अपूर्ण महत्वाकांक्षाओं, यौन कुंठाओं तथा भय, घृणा और आक्रोश को उजागर करता है। पति पत्नी के बीच मानसिक विच्छेद और कलह का असर उनके अन्य रिश्तों पर भी पड़ता है। महेंद्र नाथ और सावित्री की बड़ी बेटी बिन्नी ने माँ के ही एक प्रेमी मनोज के साथ भागकर शादी कर ली, लेकिन फिर भी दुखी और परेशान है। बेटा अशोक पिता की भांति बेकार है। उसका नौकरी में मन नहीं लगता और वह अपना जीवन अभिनेत्रियों के तस्वीरों और अश्लील पुस्तकें के सहारे काट रहा है। छोटी बेटी भी इस वातावरण में बिगड़कर जिद्दी, मुंहफट तथा चिड़चिड़ी हो गई है अब और उम्र से पहले ही यौन संबंधों में रुचि रखने लगी है। इन सभी पात्रों के व्यवहार में महेंद्र नाथ और सावित्री के कटु संबंधों की छाप साफ़ नज़र आती है।
अतः आधे अधूरे नाटक यह भी दर्शाता है कि किस तरह स्त्री पुरुष के संबंधों में आए बदलाव पारिवारिक ढांचे और अन्य रिश्तों पर भी असर डालते हैं। मध्य वर्ग के जहाँ एक ओर स्वतंत्र प्रगतिशील मुक्त जीवन यापन की आकांक्षा है, तो वहीं साथी पर निर्भरता और स्थायी रिश्तों की चाह भी है। और यही कारण है कि ये उलझे हुए रिश्ते कभी सुलझने की कोशिश में तो कभी मुक्त होने की छटपटाहट लिए हुए दिखाई देते हैं। मोहन राकेश का यह नाटक इन संबंधों को का एक सटीक चित्र प्रस्तुत कर स्त्री पुरुष संबंधों को समझाने का एक सफल प्रयास करता है। तो यह था आधे अधूरे नाटक का समीक्षा सारांश। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और यदि आपको और भी कोई भी हिंदी से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि हम आपको आपकी ज़रूरत के वीडियो को अपलोड कर सकें। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।